Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश में JOIT की जो भर्ती होती है उसके लिए क्या Qualification रहती है, क्या उसके नियम है, किस तरह का आपको टेस्ट आता है और Elite Study टीम के द्वारा जो तृतीय एडिशन के साथ में JOIT की किताब लॉन्च की गई है उस किताब में क्या-क्या नई चीज़ें हैं, ये संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में तथ्यों के आधार पर मिलेगी। इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये पता चल सकेगा कि आपको यदि JOIT की तैयारी करनी है, आप प्लस टू पास है महज, तब भी आप एक किताब के साथ अपनी तैयारी को किस तरह से आगे बढ़ा सकते हैं, किस तरह से आपको यहाँ पे क्या-क्या कंटेंट मिलने वाला है, ये पूरा का पूरी जानकारी आपको इस वीडियो से मिलेगी। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे जो हिमाचल प्रदेश में आ, अभी वर्तमान समय में <clears throat> जो ये JOIT का आ, सरकार के द्वारा भर्ती की जा रही है। पहले देखिए क्लर्क का पद हुआ करता था हिमाचल प्रदेश में, क्लर्क के ऊपर प्लस टू Qualification होती थी और क्लर्क लगते थे, उसके ऊपर सीनियर असिस्टेंट, उसके बाद फिर आपका आगे आ, आ, उससे पहले जूनियर असिस्टेंट, फिर आपका सीनियर असिस्टेंट, इस तरह से सुपरिटेंडेंट तक वो आगे बढ़ते रहते थे। लेकिन पिछले कुछ समय से हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा लगभग क्लर्क की पोस्टों को भरना बंद कर दिया। भरी जा रही है लेकिन बहुत ही कम भरी जा रही है। इनके स्थान पे JOIT नामक एक नई पोस्ट क्रिएट की गई है। JOA का मतलब होता है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट IT, ठीक है जी। इसके बाद आपके कुछ आरएनपी रूल्स फ्रेम किए गए हैं, आपको चार से पाँच वर्षों तक यही इसी पोस्ट पे रहना है। उसके बाद आपको जूनियर असिस्टेंट या कुछ इस तरह से आगे या सीनियर असिस्टेंट आपको बनाने की कुछ प्रक्रिया हो तो बात की बात है। यदि आप सिंपली प्लस टू पास है, यदि आपने बारह पढ़े पढ़े हैं आप और आपके पास कोई विकल्प नहीं है ज़िंदगी में आगे बढ़ने का, तो आप सिंपल तरीके से हिमाचल प्रदेश में JOIT के पद वर्तमान समय में भी निकले हैं। आप Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur की वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ पर जाकर के आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो। यदि आपने मैट्रिक किया है, उसके बाद आपने कंप्यूटर का डिप्लोमा किया है, तब भी आप हिमाचल प्रदेश में JOIT के पदों के लिए एलिजिबल है। सबसे ज़्यादा जो भर्तियां हमें देखने को मिल रही है हिमाचल प्रदेश में, वो JOIT के पदों से ही संबंधित देखने को मिल रही है। तो वर्तमान समय में भी सात तारीख तक, सात जुलाई तक आप आवेदन कर सकते हैं। तो आप सात जुलाई तक यदि फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप फिलअप कर लीजिएगा। फॉर्म भरने के बाद आपको पता होना चाहिए कि इसका सिलेबस क्या आता है, किस तरह से आपको तैयारी करनी होती है। तो यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे दो सौ नंबर का आपको एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको हैंडल करने हैं। मतलब जैसे आप फॉर्म भरेंगे उसके बाद एग्जामिनेशन की डेट अनाउंस होगी और उस डेट में जब आपका पेपर होगा तो आपको दो सौ प्रश्न आएंगे।
140 प्रश्न आपके कंप्यूटर से संबंधित रहते हैं, 140 कंप्यूटर से संबंधित और 60 प्रश्न आपको रहते हैं जनरल नॉलेज है, जिसमें आपको HP national international general knowledge है, एवरीडे साइंस है, logic, social science, general English, Hindi, ये सारा कुछ मिला करके 60 नंबर का आपको ए आता है। तो यहाँ पे कुल मिलाकर के 140 कंप्यूटर से, 60 आपके सामान्य अवेयरनेस से, तो ये बन जाते हैं आपके 200 प्रश्न। इन 200 प्रश्नों के आधार पर ही आपकी सिलेक्शन होगी। उसके बाद आप सेकंड फेज में जाएंगे जिसे टाइपिंग टेस्ट कहते हैं। आपको अंग्रेजी या हिंदी, ध्यान से सुनिएगा, अंग्रेजी या हिंदी, यदि आप अंग्रेजी में अच्छी टाइपिंग करते हैं तो आपको एक मिनट में 10 वर्ड टाइप करने होंगे। 10 मिनट का आपका टेस्ट होता है जिसमें 300 आपको सही वर्ड वहाँ पे टाइप करने हैं। यदि आप हिंदी में टाइपिंग करते हैं, अंग्रेजी में आपको टाइपिंग नहीं आती है, तो आपको 10 मिनट में 250 वर्ड करने की आपकी क्षमता होनी चाहिए। ये जस्ट क्वालिफाइंग नेचर का होता है। स्किल टेस्ट का मतलब, टाइपिंग टेस्ट का मतलब है यहाँ पे कि आपको क्वालिफाइंग करेंगे आप जस्ट इसमें और बाकी कुछ भी नहीं होगा। क्वालिफाई करने के बाद जो आपका टाइपिंग टेस्ट है ये क्वालिफाइंग करेंगे आप और उसके बाद फिर आपकी मेरिट बनेगी ऑटोमेटिकली। आपका ना कोई इवेल्युएशन टेस्ट होगा ना आपका कोई और टेस्ट होगा, सीधा डायरेक्ट आपका उसके बाद क्या होगा, डायरेक्ट आपकी सिलेक्शन होगी। आपके लिए आ, आपका जो रोल नंबर है वो आपका फाइनल लिस्ट में आएगा और आप हिमाचल प्रदेश सरकार में नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। मतलब अब रिटन टेस्ट की ही तवज्जो है हिमाचल प्रदेश में यदि आप JOIT बनना चाहते हो। अब आपको बता देती है इसके लिए पढ़ना कहाँ से, अक्सर बहुत से बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, तो हम आपको बताना चाहेंगे Elite Study टीम का यूट्यूब चैनल भी है, Elite Study co dot in करके वेबसाइट भी है, आप यहाँ पे देख रहे होंगे, बड़ा करके आपको दिखा देते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा या आप इसको यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं। कॉपी पेस्ट करके आप फिर गूगल ब्राउजर में डालिएगा। जब आप इस वेबसाइट में जाएंगे तो आपको किताबों की एक लिस्ट मिलती है। आपको किसी तरह की कोई कोचिंग के ऊपर ज़्यादा पैसे खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। हम बार बार आपको एक बात कहते हैं, यदि आपके पास अच्छे मित्र और अच्छी किताबें हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं। अभी आपने देखा होगा जितने भी परिणाम आपने देखा यूपीएससी क्या, कितने बच्चों ने घर बैठ के सेल्फ स्टडी किया है। आजकल बहुत से आपके पास ऑनलाइन स्रोत है जिनका यदि आप सही ढंग से इस्तेमाल कर सकते हैं तो आप अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हो। तो आप Elite Study जब वहाँ पे जाएंगे गूगल क्रोम पे टाइप करने के बाद तो आप वेबसाइट आ जाएगी, वहाँ से आप कुछ किताबें अपने लिए देख सकते हैं। JOIT तृतीय एडिशन में आपको क्या मिलेगा, देखिए इस किताब की एक रूपरेखा इस तरह से रखी गई है कि एक कंप्लीट आपका जो सिलेबस है वो तो कवर अप हो जाए पहले। देखिए आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर है, बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर, एक एक चीज़ के बारे में आपको यहाँ पे हम बताएंगे, हर चैप्टर से आपको रूबरू करवाएंगे, चैप्टर किस तरह से यहाँ पे लिखा गया, उसकी लैंग्वेज क्या है, कैसे प्रश्न डाले गए हैं, क्यों ये किताब आपके लिए उपयोगी है, ये भी आपको बताएंगे। तो आप इंडेक्स में देख रहे होंगे इस किताब की सबसे बड़ी विशेषता है, हिमाचल प्रदेश की पहली ऐसी किताब है जिसको कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अभ्यर्थियों के लिए ही लिखा गया है।
इस किताब को पढ़ के हजारों की संख्या में अभ्यर्थियों ने अपने एग्जाम्स को क्वालिफाई भी <clears throat> किया है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे अपनी स्क्रीन पे, आप देखिएगा ये सारे चैप्टर है। देखिए कौन सा कौन सा कंटेंट्स है यहाँ पे जो छूटा हुआ है, कुछ भी नहीं है। जितने भी आपके अभी तक देखिए हमारी टीम के द्वारा यहाँ पे जो वोकेशनल एजुकेशन है जिसमें ITES लगता है उसको भी इंक्लूड किया गया है। Ministry of electronics and information technology government of India है, द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट है 2000 में जो बना था। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती है। मोबाइल कंप्यूटिंग है, 27 भागों में हमने इस किताब को डिवाइड किया है जिसमें आपको पूरा का पूरा कंप्यूटर मिलेगा। उसके बाद हमने मोस्ट इंपोर्टेंट एमसीक्यू आप लोगों के लिए डाले हैं, आपको विजन भी दिखाएंगे इसका। उसके बाद इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्वेश्चन है। देखिए जब आप यहाँ तक पढ़ लेते हैं तो उसके बाद हमारी टीम आपको ये की किताब के अंदर 31 ओल्ड क्वेश्चन पेपर अवेलेबल करवा रही है। फुली सॉल्वर्ड क्वेश्चन पेपर है, बहुत ही बेहतरीन। यहाँ पे देखिए आप चाहे एचपी यूनिवर्सिटी का एग्जाम दे दिए दीजिएगा या बाई एस परमार यूनिवर्सिटी का दीजिएगा या सबॉर्डिनेट का कोई पेपर दीजिएगा, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। और उसके बाद देखिए कंप्यूटर ऑपरेटर है, डाटा एंट्री ऑपरेटर है, असिस्टेंट प्रोग्रामर है, जीआईटी के प्रीवियस जो अकाउंट्स है उसके पिछले पेपर, ये सारे पेपर यहाँ पे इसलिए डाले गए हैं जब आप इस पूरे के पूरे क्वेश्चन बैंक को तैयार कर लेते हैं तो यहाँ से बहुत से प्रश्न आपके रिपीट होते हैं और ये चीज़ें आपको निश्चित तौर पे आपकी सफलता को निश्चित करते हैं, क्योंकि जो प्रश्न रिपीट होते हैं यही किताब, यही इसका कारण है जो हमारी ये किताब सक्सेस सक्सेसफुल रही है। इस किताब में आपको पूरी थ्योरी मिलती है। उसके बाद ये ओल्ड क्वेश्चन पेपर जब बच्चा पढ़ता है तो उसके दिमाग में एक विजन बन जाता है, मुझे तैयारी कैसे करनी है, कौन से प्रश्न आ रहे हैं। देखिए कंप्यूटर ऑपरेटर कैसे बहुत से प्रश्न होते हैं जो जीआईटी में रिपीट होते हैं, जीआईटी के प्रश्न डाटा एंट्री में रिपीट होते हैं या कंप्यूटर ऑपरेटर के एग्जाम में रिपीट होते हैं। तो ये जो रिपीट रिपीट वाली चीज़ यदि आपने ये पकड़ ली तो यहाँ से आपको मेरिट में आने के लिए काफ़ी ज़्यादा सहायता मिलती है। उसके बाद इस किताब में सामान्य ज्ञान भी इंक्लूड किया गया है जो आपको 40-60 नंबर का आएगा। इसमें HP Gk है, नेशनल जीके है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेगी। अब आपको पहले चैप्टर से हम रूबरू करवाएंगे। देखिए इसमें आपको सिंपल थ्योरी मिलेगी, हर चीज़ को बोल्ड किया गया है। आप यहाँ पे देख रहे होंगे, देखिए कंप्यूटर से संबंधित डायग्राम जितने भी इंपॉर्टेंट थे बहुत ही साधारण और सरल भाषा में सारी चीज़ें यहाँ पे रिप्रेजेंट की गई है। सबसे पहले आपको चैप्टर में थ्योरी मिलेगी। इस तरह देखिए टेबुलर फॉर्म में डाटा मिलेगा। इवेल्युएशन ऑफ कंप्यूटर्स का आप स्ट्रक्चर देखेंगे, जो जो कंप्यूटर की दुनिया में हुआ है सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। उसके बाद देखिए हमने यहाँ पे कोई लंबी चौड़ी कहानियाँ नहीं लिखी है। आपको फर्स्ट जनरेशन से क्या पढ़ना है वही चीज़ आपको यहाँ पे मिलेगी। कौन सा कंप्यूटर उन दिनों आया था, वैक्यूम ट्यूब का क्या इस्तेमाल था, पंच कार्ड किसके लिए इस्तेमाल होते थे, मैग्नेटिक टेप्स क्या है, देखिए ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलती है। उसके बाद देखिए जनरेशन ऑफ कंप्यूटर से निश्चित तौर पर एग्जाम में प्रश्न आता है। आप अपनी स्क्रीन पर देखिएगा पूरी की पूरी चीज़ें यहाँ पे देखिए, एक जितनी विद्यार्थी को नॉलेज जरूरी है इस परीक्षा के लिए उतनी चीज़ें यहाँ पे डाली गई है। और सबसे अच्छी बात, हर चैप्टर में आपको पहले थ्योरी मिलेगी, उसके बाद चैप्टर की समरी मिलेगी। आप देखिए कंक्लूड करेंगे, समरी से भी बहुत से प्रश्न बनते हैं। आपको पूछ लिया जाता है बफर्स क्या होता है, या एलसीडी की फुल फॉर्म क्या है, या एचडीडी क्या है, आईपीओएस क्या है, तो ये आप चैप्टर की समरी से कवर अप कर लेते हैं। और उसके बाद देखिए, उसके बाद विद्यार्थी को क्या चाहिए होता है, कुछ सिंगल लाइनर और जल्दी से पढ़ पाए, ये सारी चीज़ें हम एक रूपरेखा के साथ ही आपको तैयार करवा रहे हैं। देखिए जब आप सिंगल लाइनर पढ़ लेंगे, ये सिंगल लाइनर ऐसे सीधे सीधे प्रश्न यहाँ से रिपीट होते हैं आपके एग्जामिनेशन में। अब हमने आपको थ्योरी पढ़ाई है चैप्टर की, समरी पढ़ाई है उसकी, सिंगल लाइनर करवाया है। अब आपको क्या करना है, उस चैप्टर में एमसीक्यू आपको लगाने हैं, एमसीक्यू आपको पढ़ने हैं। तो देखिए ये ऐसी एमसीक्यू है जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, सीधे एमसीक्यू यहाँ से उठ के आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। इतने महत्वपूर्ण एमसीक्यू तैयार किए गए हैं, तो आप ये देख लीजिएगा। इस तरह से इस किताब के हर चैप्टर की रूपरेखा रखी गई है। देरी ना कीजिएगा, ये किताब लगभग सेवन डेज में आउट ऑफ स्टॉक होने वाली है। हमारी टीम का अनुमान है, काफ़ी डिमांड रहती है हमारे इस प्रोडक्ट की। तो आप जल्दी से अपने लिए अपने नज़दीकी शॉपकीपर के पास जाइएगा या फिर Elite Study co dot in website से सीधे इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से भी आप इसको मंगवा सकते हैं। देखिए आपने आपको तीसरे चैप्टर की तरफ ले चलते हैं। आगे देखिए इस तरह से आपको पूरा नंबरिंग सिस्टम वाला जो कंसेप्ट है पूरा का पूरा यहाँ पे क्लियर किया गया है। और चैप्टर के अंत में वही आपको समरी मिलेगी, उसके बाद आपको वन लाइनर है और एमसीक्यू है। पूरी के पूरी किताब को इसी तरह से डिजाइन किया गया। इसकी पीडीएफ आपको नहीं मिलेगी क्योंकि आप कमेंट में बहुत से बच्चे लिखने वाले हैं काइंडली प्रोवाइड पीडीएफ। हम इसकी पीडीएफ आपको प्रोवाइड नहीं करवाएंगे। आपको HARDCOPY में ही अपने नज़दीकी शॉपकीपर के पास जाकर के इस किताब को लेना होगा। इस किताब का तृतीय एडिशन है, इसमें बहुत सी नवीनतम जानकारियाँ हमारी टीम के द्वारा ऐड की गई है। इस किताब में आपको 536 पेज मिलते हैं। इसका प्रिंट रेट महज चार सौ पचानवे रुपये है। अप्रोक्सीमेटली इस किताब का जो कॉस्ट होनी चाहिए थी आज के डेट में जिस तरह से कागज़ के रेट बढ़े हैं, छः सौ रुपये से ज़्यादा इसकी कॉस्ट बनती है, लेकिन हमारी टीम आपको बहुत ही कम और रीजनेबल प्राइस पर इस किताब को अवेलेबल करवा रही है। तो आप जल्दी से अपने नज़दीकी शॉपकीपर के पास जा करके इस किताब के साथ में अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। और हमारी टीम कोशिश करेगी आपको कि जीआईटी के कुछ लेक्चर्स भी आपके लिए लेकर आएँ। कुछ तो आपको एक सीरीज़ हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। यदि आप चाहते हैं कि हम आपके लिए कुछ लेक्चर्स लेकर आएँ तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि सर इतने टाइमिंग हमारे लिए सूटेबल रहेगी, इसमें से शुरू कीजिएगा। देखिए सामान्य ज्ञान आप इस किताब में देख रहे होंगे, ये भी पूरा टेबुलर फॉर्म में है। आप बहुत ही कम समय में ज़्यादा चीज़ें इस किताब के माध्यम से पढ़ सकते हैं। दो से तीन बार यदि आप इस किताब को रिपीट कर लेते हैं तो निश्चित तौर पर जो आपका एग्जाम होता है आने वाले समय में आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल ये किताब हो सकती है, क्योंकि हज़ारों की संख्या में अभ्यर्थियों ने इस किताब को पढ़ के परीक्षाएं क्वालिफाई की है। चाहे आप आठ सौ सत्रह की बात कर लीजिएगा, बहुत से हमारे कैंडिडेट्स जो हमारे साथ में जुड़े थे उनका एग्जाम क्वालिफाई हुआ है। देखिए हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान हम यहाँ पे एक्सप्लोर कर रहे हैं, आपको स्क्रीन पे दिखा रहे हैं कितने बेहतरीन तरीके से यहाँ पे पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन है टेबुलर फॉर्म में आप लोगों के लिए यहाँ पे लेकर आए हैं। देखिए आपको ये टेबुलर फॉर्म में पढ़ने में बहुत ही आसानी होती है। आपको ये कि भी अक्सर यहाँ पे ऐसा नहीं मिलेगा जो आपके काम का नहीं है। बस आप सिंपल सी इंफॉर्मेशन देखिए, हमें प्रारंभिक परीक्षा में या जो स्क्रीनिंग टेस्ट होता है उसमें फैक्ट के ऊपर ज़्यादा काम करना होता है। आपको हर तरह के फैक्ट के ऊपर जाना है, फैक्ट को मेमोराइज करना है और तभी आपको आगे बढ़ना होता है। तो पुनः आपको बता दें, Elite Study co dot in website पर जाइएगा और अपने लिए इस किताब की एक कॉपी रख लीजिएगा, आपके काम आएगी। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.